भगवान स्वामी नारायण की पवित्र जन्म भूमी और हिमाले की तलहटी में स्थेत जन्पत गोंडा की एतिहासिक प्रश्ट भूमी रही है जन्पत गोंडा में 16 विकास खंड तथा 4 तहसीले हैं जिसमें लगबग 40 लाक की आबादी निवास करती है नीति आयोग के बेसलाइन सर्वे 2015-16 में गोंडा गरीवी सुचकांक में पाचवे स्थान पर रहा जो जन्पत के लिए एक अभिशाप के रूप में था सामाजिक आर्थिक पिछड़े पन से जूज रहे जन्पत के तीन ब्लॉक पंडरी कृपाल, बबन्जोत और रुपई डी को नीत आयोग द्वारा आकांक्शी ब्लॉक के रूप में चिन्नित किया गया राष्ट्रिय क्रामीर आजीवी का मिशन के तहट इन तीन आकांक्शी ब्लॉक में करीब एक हजार स्वेम सहायता समुहों का गठन किया गया इनके द्वारा तयार किये गए उत्पादों को ब्रांट अर्गा के रूप में एक नई पहचान दी गई उत्पादों की पैकेजिंग, ब्रांटिंग और मार्केटिंग की समस्या को दूर कर तस हजार परिवारों के जीविको पार्जन का मार्ग प्रशस्त किया गया ब्रांट अर्गा का लोगो जनपद में स्थापित पार्वती अर्गा पक्षी विहार से लिया गया है जो शांती एवं सम्रिद्धी का प्रतीक है अच्छे से पैकिजिंग करेंगी तो जितना अच्छा दिखेगा उतना ही अच्छा बिगेगा पहले हमारी आमदयनी तीन चार हजार रुपे ती आप हमारी आमदयनी पैतिस अजार चालीस अजार है तो इसलिए घर के लोग भी खुशी है हम भी बहुत खुशी है प्रोजेक्ट अर्गा को जमीन पर उतारने के लिए स्वेम साहता समुहों तथा FCO के लोगों को प्रशिक्षित किया गया प्रतिभागियों का FSSAI पंजीकरण भी कराया गया सक्षम गोंडा, आत्म निर्भर गोंडा, सम्रिध गोंडा की परिकलपना को सफल बनाने की ओर ये पहला कदम है आज बबन जोद के अलसी लड़ू, रुपईडी का वैदिक घी, नमकीन नूडल से लेकर पड़री कृपाल के गोड़ के उतपाद ब्रांड अर्गा के साथ राष्टिय एवं अंतराष्टिय मार्किट में धूम मचाने के लिए तैयार है